साथियों यहां लाल किले के पास यही पर गुरुतेक बहदुर जी के अमर बलिदान का प्रतीक गुर्दवारा सिश्गन साहब भी है ये पवित्र गुर्दवारा हम याद दिलाता है कि हमारी महान संस्कृति की रक्षा के लिए गुरुतेग बहदुरुषी का बरिदान कितना बड़ा था उस समय देश में मजहभी कट्रता की आंधी आई थी धर्म को दर्शन विज्ञान और आत्मसोद का विशे मानने वाले हमारे हिंदुस्तान के सामने ऐसे लोग थे जिन्हों ने धर्म के नाम पर हिंसा और अत्याचार की पराकाश्टा कर दी थी उस समय भारत को अपनी पहचान बचाने के लिए एक बड़ी उमीद गुरुतेग बहदुर साब के रुप में दिखी थी आउरंग जेब की आतताई सोच के सामने उस समय गुरुतेग बहदुर जी हिंदधी चाधर मनकर एक चट्चान मनकर खड़े हो गए थे इत्याद गवा है कि वर्तमान समय गवा है और ये लाल कीला भी गवा है कि आउरंग जेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने बले ही अनेकों सीरों को धड़ से अलग करा लेकिन हमारी आस्ता को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका गुरुतेग बहदुर जी के परिदान ने भारत की अनेकों पीडियों को अपनी संस्कृती की मर्यादा की रक्षा के लिए उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दिया है बड़ी बड़ी सत्ताएं मिट गई बड़े बड़े तुफान शान्त हो गए लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है भारत आगे बढ़ रहा है आज एक बार फिर दुनिया भारत की तरफ देख रही है मानवता के मार्क पर पत्व प्रदर्शन की उमीद कर रही है गुरुतेक बहदुर जी का आशिरवात हम नए भारत के अभा मंडल में हर और मैसूस कर सकते हैं प्रफ बारत की तर देख difड़ा है प्रदर भारत के प्रफ प्रदर सकते हैं